आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, प्रश्न दिया है, हाइड्रोजन परमाणु की nवीं कक्षा में इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा E N equal to minus तेरह दशमलव छह बटे एन स्क्वायर इलेक्ट्रॉन वोल्ट सूत्र से व्यक्त की जाती है। ज्ञात कीजिए नंबर एक, इलेक्ट्रॉन के द्वितीय कक्षा से प्रथम कक्षा में जाने में मुक्त हुई ऊर्जा। दूसरा भाग है, इस संक्रमण में उत्सर्जित प्रकाश की तरंगदैर्ध्य। ठीक है, तो यहाँ से हमें ज्ञात करना है कि जब हमारा इलेक्ट्रॉन द्वितीय कक्षा से प्रथम कक्षा में जा रहा है तो उसके द्वारा जो मुक्त हुई ऊर्जा है उसका मान हमें ज्ञात करना है, और इस संक्रमण में उत्सर्जित जो प्रकाश की तरंग दैर्ध्य है वो भी हमें ज्ञात करनी है इसके दूसरे भाग में। ठीक है, तो हाइड्रोजन परमाणु के लिए nवीं कक्षा के लिए हमें यहाँ से सूत्र दिया हुआ है E N equal to minus का तेरह दशमलव छह बटे एन स्क्वायर, ये हमारा इलेक्ट्रॉन वोल्ट में है। ठीक है, हमें यहाँ से कह रहा है कि जो हमारा इलेक्ट्रॉन n इक्वल टू दूसरी कक्षा से n इक्वल टू पहली कक्षा में जब आ रहा है, यहाँ से मान लिया कोई हमारा इलेक्ट्रॉन यहाँ पे आ रहा है, तो इसके द्वारा जो मुक्त हुई ऊर्जा है वो हमें यहाँ से ज्ञात करनी है। ठीक है, तो अगर दूसरी कक्षा से आता है तो मतलब कि E2 ऊर्जा निकालते हैं। ठीक है, तो द्वितीय कक्षा n इक्वल टू टू में इलेक्ट्रॉन की जो ऊर्जा होगी माइनस का तेरह दशमलव छह, n की जगह हम दो रख देंगे तो दो का स्क्वायर हो जाएगा चार, तो यहाँ से इलेक्ट्रॉन वोल्ट में हमारी दूसरी कक्षा के लिए ऊर्जा आ जाएगी माइनस का तीन दशमलव चार इलेक्ट्रॉन वोल्ट। ठीक है, इसी प्रकार अगर हम प्रथम कक्षा के लिए ऊर्जा निकालें तो E one equal to हो जाएगा हमारा यहाँ से माइनस का तेरह दशमलव छह बटे वन का स्क्वायर हो जाएगा तो वन हो जाएगा, बराबर हमारा आ जाएगा माइनस का तेरह दशमलव छह इलेक्ट्रॉन वोल्ट। ये हमारी प्रथम कक्षा की ऊर्जा हो जाएगी। अब हमें ज्ञात करनी है इलेक्ट्रॉन की द्वितीय कक्षा से प्रथम कक्षा में जाने में हुई मुक्त ऊर्जा। तो मुक्त ऊर्जा को अगर हम यहाँ से डेल्टा ई से लिखें तो डेल्टा ई इक्वल टू हमारा यहाँ से हो जाएगा E two minus E one. ठीक है, यहाँ से हम ई टू का मान रखते हैं तो ई टू इक्वल टू है माइनस का तीन दशमलव चार और माइनस ई वन का मान है माइनस का तेरह दशमलव छः। तो ये ऊर्जा जो हमारी मुक्त ऊर्जा है वो डेल्टा ई का मान वो हमारे यहाँ से इलेक्ट्रॉन वोल्ट में निकल के आ जाएगा यहाँ से दस दशमलव दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट। ठीक है, ये हमारी मुक्त ऊर्जा आ गई है, इलेक्ट्रॉन वोल्ट में है। अगर इसको हम जूल में लिखें तो डेल्टा ई इक्वल टू हो जाएगा हमारा दस दशमलव दो, इलेक्ट्रॉन वोल्ट को हम जूल में बदल लेते हैं एक दशमलव छह गुणे दस की घात माइनस उन्नीस से गुणा करके, तो ये मान हमारा काय में आ जाएगा, जूल में आ जाएगा। ठीक है, तो यहाँ से डेल्टा ई जो हमारी मुक्त ऊर्जा का मान है वो यहाँ से निकल के आ जाता है हमारा एक दशमलव छह तीन दो गुणे दस की घात माइनस का अठारह जूल। ठीक है, तो ये हमारी मुक्त हुई ऊर्जा आ जाती है जो हमारा इलेक्ट्रॉन जो है वो दूसरी कक्षा से प्रथम कक्षा में आता है। तो ये हमारा प्रथम भाग का इसके आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब इसके द्वितीय भाग की बात करते हैं जिसमें हमसे पूछा गया है कि इस दौरान जो हमारे संक्रमण की तरंग दैर्ध्य है वो हमें ज्ञात करनी है। तो संक्रमण की तरंग दैर्ध्य की अगर हम बात करें, तरंग दैर्ध्य को अगर हम यहाँ से लैम्डा लिख लें, तरंग दैर्ध्य जो हमारी है तरंग दैर्ध्य, ठीक है, तो तरंग दैर्ध्य को अगर हम यहाँ से लैम्डा मान लें, लैम्डा मान लें, ठीक है, तो E इक्वल टू हमारा होता है जो उत्सर्जित ऊर्जा होती है डेल्टा E, अगर हम यहाँ से लिख रहे हैं डेल्टा E इक्वल टू हमारा होता है एच सी अपान लैम्डा। ठीक है, तो यहाँ से मान हमें चाहिए लैम्डा का, तो लैम्डा इक्वल टू हमारा हो जाएगा एच सी बटे डेल्टा ई, जहाँ एच हमारा प्लैंक नियतांक है, सी हमारी प्रकाश की चाल है और डेल्टा ई हमारी मुक्त हुई ऊर्जा है इस दौरान। तो एच प्लैंक नियतांक का मान होता है छह दशमलव छह गुणे दस की घात माइनस का चौंतीस, सी प्रकाश की चाल है तीन गुणे दस की घात आठ और डेल्टा ई का मान हमने जूल में निकाल लिया है, तो यहाँ से रख दें अगर तो एक दशमलव छह तीन दो गुणे दस की घात माइनस अठारह हो जाएगा। तो यहाँ से जो लैम्डा है तरंग दैर्ध्य, उसका मान हमारा यहाँ से मीटर में निकल के आ जाएगा एक दशमलव दो एक तीन गुणे दस की घात माइनस का सात मीटर। ठीक है, तो ये मीटर में हमारी क्या आ गई है, तरंग दैर्ध्य आ गई है। अगर इसको हम एंगस्ट्रॉम में लिखें तो लैम्डा इक्वल टू हमारा हो जाएगा यहाँ से एक दो एक तीन एंगस्ट्रॉम। ठीक है, तो ये हमारा यहाँ से जो संक्रमित इलेक्ट्रॉन है उसके लिए हमें यहाँ से तरंग दैर्ध्य आ गई है, यहाँ से हम लोगों का आंसर हो जाएगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।